वरदे वीणा वादिनी वरदे, प्रिय स्वतंत्र रो अमृत मंत्र नौ भारत में भर दे, काट अंध उर के बंधन स्तर, काट अंध उर के बंधन स्तर, बहा जननी ज्योतिर्मय निर्झर, कलुष भेद तम हर, प्रकाश भर, जगमग जग कर दे, वरदे वीणावादिनी वरदे। नवगति नौलय ताल छंद नौ, नवगति नौलय ताल छंद नौ, नवल कंठ नौ जलद मंद्र रो, नौ नभ के नौ बिहग वृंद को, नौ पर नौ स्वर दे, वर दे वीणावादिनी वर दे। ये अमर पंक्तियाँ हैं। छायावाद के आधार स्तंभ, मुक्त छंद के प्रवर्तक महाकवि सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी की। हिंदी कविता को नूतन स्वर देने वाले निराला छायावाद के ऐसे कवि हैं जो एक ओर कबीर की परंपरा से जुड़ते हैं तो दूसरी ओर समकालीन कवियों के प्रेरणा स्रोत के रूप में। 21 फरवरी सन 1899 में महिषादल बंगाल के मेदिनीपुर ज़िले में पंडित राम सहाय त्रिपाठी के घर माता श्रीमती रुक्मिणी देवी की कोख को धन्य कर दिया सूर्यकांत त्रिपाठी निराला ने जन्म लेकर। तीन वर्ष की अवस्था में मातृ स्नेह से वंचित हो गए। माताजी चल बसी। मैट्रिक तक की पढ़ाई पूरी की निराला जी ने और वहीं पर स्कूल की पढ़ाई छोड़ दिया। घर पर ही संस्कृत साहित्य, दर्शन शास्त्र, अंग्रेज़ी साहित्य, बंगला आदि का अध्ययन करते रहे। पंद्रह वर्ष की अवस्था में मनोहरा जी से आपका पाणिग्रहण संस्कार हुआ, जो रामचरितमानस का रोज पारायण करती थीं। उन्होंने निराला जी को हिंदी सीखने के लिए प्रेरित किया और निराला जो बंगला जानते थे, अंग्रेज़ी जानते थे, लेकिन हिंदी बहुत कम जानते थे, तो उनकी पत्नी मनोहरा जी ने अभिप्रेरित करके निराला जी को हिंदी सिखाई और रामचरितमानस पढ़ पढ़ करके निराला जी आज हिंदी साहित्य के इतने बड़े साहित्यकार हुए।
इसी बीच में पिता का निधन। 1918 से 1922 तक महिषादल राज्य की सेवा की। इसके बाद निराला जी ने संपादन और स्वतंत्र लेखन प्रारंभ किया। 1923 से मतवाला के संपादक मंडल में रहे और 1942 से आजीवन इलाहाबाद में उन्होंने निवास किया और साहित्य सर्जना की। दुर्भाग्य देखिए कि निराला जी की पत्नी पुत्र रामकृष्ण और पुत्री सरोज को जन्म देकर इस दुनिया से विदा हो गई। और 1935 में पुत्री सरोज का भी निधन हो गया। दुखी होकर निराला ने सरोज स्मृति नाम का एक बहुत महत्वपूर्ण काव्य हिंदी संसार को दिया है। बीमार रहने लगे और 15 अक्टूबर 1961 का वह दिन भी आया जब हिंदी का महान सपूत सदा सदा के लिए यह दुनिया छोड़ करके चल बसा, चिर निद्रा में लीन हो गया। निराला जी विराट व्यक्तित्व के धनी रचनाकार थे। वे अत्यंत स्वाभिमानी, कर्मठ, अध्ययनशील, प्रकृति और संगीत प्रेमी थे। उनके गीत रागबद्ध किए जा चुके हैं और संगीतज्ञ हैं, संगीतकार हैं। वे निराला जी के गीतों को बड़े प्यार और सम्मान के साथ गाते हैं। वे बहुमुखी प्रतिभा संपन्न साहित्यकार थे। उन्होंने कविता, उपन्यास, कहानी संकलन, रेखाचित्र, निबंध संग्रह और अनुवाद किए हैं। काव्य में जो सबसे प्रसिद्ध काव्य है उनका अनामिका, परिमल, गीतिका, वेला, नए पत्ते, तुलसीदास, सरोज स्मृति, राम की शक्ति पूजा, कुकुरमुत्ता, ये इनके सुप्रसिद्ध काव्य ग्रंथ हैं। उपन्यासों में निराला जी का जो सर्व प्रसिद्ध उपन्यास है अप्सरा, अलका, प्रभावती, निरुपमा, चोटी की पकड़, काले कारनामे आदि। इन्होंने कई कहानी संग्रह भी दिए हैं हिंदी संसार को, जैसे चातुरी चमार, शुकुल की बीबी और लिली।
रेखा चित्र, कुल्ली भाट, बिल्ले सुर का बकरिया, बहुत ही प्रसिद्ध ये रेखा चित्र है महाप्राण निराला का। इन्होंने निबंध भी बहुत उत्कृष्ट दिए हैं, जैसे प्रबंध पद्म, प्रबंध प्रतिभा, चाबुक आदि। इन्होंने बंगला के प्रसिद्ध उपन्यासकार बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय के उपन्यासों का अनुवाद बहुत ही उत्कृष्ट ढंग से किया है सूर्यकांत त्रिपाठी निराला ने, जैसे कपाल कुंडला, दुर्गेश नंदिनी, देवी चौधरानी आदि। महाप्राण निराला जी की रचनाओं में छायावाद के अतिरिक्त प्रगतिवाद और प्रयोगवाद के भी दर्शन होते हैं। इनकी रचनाओं में जो छायावाद की प्रमुख विशेषता है, वैयक्तिकता की सफल अभिव्यक्ति। अपनी पीड़ा, अपना दुख, अपनी वैयक्तिक, अपने दर्द को, पीड़ा को जैसे दुख ही जीवन की कथा रही। ये निराला जी की ही रचना है। दुख ही जीवन की कथा रही, क्या कहूँ आज जो नहीं कही। इसी तरह से निराशा, वेदना, दुख एवं करुणा का चित्रण निराला जी के साहित्य में देखा जा सकता है। मैं अकेला मैं अकेला, आ रही मेरे जीवन की सांध्य वेला, मैं अकेला। इसी तरह से जहाँ एक ओर निराशा है, वेदना है, दुख है, करुणा है, वहीं दूसरी ओर दीनहीनों के प्रति उनके मन में अतीव सहानुभूति है। वे उनमें प्रगतिवादी चेतना के दर्शन होते हैं। जैसे भिखारी कविता है, वह आता वह आता दो टूक कलेजे के करता पछताता पथ पर आता। पेट पीठ दोनों हैं मिलकर एक, पेट पीठ दोनों मिलकर हैं एक, चल रहा लकुटिया टेक। मुट्ठी भर दाने को भूख मिटाने को मुँह फटी पुरानी झोली को फैलाता, वह आता पछताता पथ पर आता। इसी तरह से इलाहाबाद के पथ पर वह तोड़ती पत्थर। नारी के प्रति निराला जी की जो सहानुभूति है, एक मतलब मजदूरनी के प्रति उनके साहित्य में दिखाई देती है। वह तोड़ती पत्थर, उसे देखा इलाहाबाद के पथ पर वह तोड़ती पत्थर, गुर हथौड़ा हाथ करती बार बार प्रहार, तरु मालिका अट्टालिका प्राकार। तो इस तरह से विद्रोही तेवर भी निराला जी के साहित्य में स्पष्ट रूप से दिखाई देते हैं। जैसे उनकी कुकुर मुत्ता कविता है।
इसमें पूंजीपति के प्रतीक के रूप में गुलाब के प्रति जो विद्रोह है, अबे सुनबे गुलाब, में स्पष्ट रूप से दिखाई देता है कि निराला जी कितने विद्रोही तेवर के थे और पूंजीपतियों के प्रति उनके मन में कितनी वितृष्णा थी। प्रकृति चित्र, अद्भुत प्रकृति का मानवीकरण किया है महाकवि निराला ने, जैसे संध्या सुंदरी, मेघ में आसमान से उतर रही थी संध्या सुंदरी, परी सी धीरे धीरे धीरे। इसी तरह से देश प्रेम की भावना, उस समय अपना देश गुलाम था। प्रत्येक रचनाकारों ने अपनी अपनी कविताओं के माध्यम से देश को जगाने का प्रयास किया है, चाहे प्रसाद हो, हिमाद्रि तुंग श्रृंग से प्रबुद्ध शुद्ध भारती, स्वयं प्रभा समुज्ज्वला स्वतंत्रता पुकारती। इसी तरह से महादेवी चिर सजग आंखें उन्हीं दी, आज कैसा व्यस्त बाना, जाग तुझको दूर जाना। एक अभिप्रेरण, लोगों को जगाने का काम महाप्राण निराला ने भी किया है। उनकी वह प्रसिद्ध कविता जागो फिर एक बार, समर में अमर कर प्राण गान गाए महासिंधु से, सिंधु न तीरवासी संध हो तुरंगों पर चतुरंग चमू संग, अरे सवा सवा लाख पर एक को चढ़ाऊंगा, गोविंद सिंह निज नाम जप कहाऊंगा। तो इस तरह से महाकवि निराला के साहित्य में जहां एक और देश प्रेम की भावना है, वैयक्तिकता की सफल अभिव्यक्ति है, वहीं रहस्यवादी भावना के भी दर्शन होते हैं। श्री सूर्यकांत त्रिपाठी निराला मुक्त छंद के प्रणेता माने जाते हैं। हिंदी साहित्य को यह इनकी अद्वितीय देन सदियों से चली आ रही परंपरा को तोड़कर मुक्त छंद में काव्य रचना की, इसीलिए हिंदी साहित्य को यह इनकी अद्वितीय देन कहा जाता है। जूही की कली, पंचवटी प्रसंग, छत्रपत शिवाजी का पत्र, जागो फिर एक बार आदि मुक्त छंद की प्रसिद्ध रचनाएं हैं। बादल राग जिस पर हम चर्चा कर रहे हैं, बादल राग निराला जी की ओजपूर्ण रचना है, जो उनके अनामिका काव्य संग्रह से संकलित है। इस कविता में कवि ने बादल को क्रांति और विप्लव का प्रतीक मानकर उसका आह्वान किया है। किसान और जन सामान्य की आकांक्षाएं बादल को नवनिर्माण के राग के रूप में पुकार रही हैं, जो पूंजीपतियों अर्थात शोषक वर्ग के लिए दुख का कारण है। शोषण करने वाले हृदयों पर क्रूर विनाश का कारण बनकर बरसते हैं बादल।
युद्ध रूपी नौका के समान बादलों में गरजने बरसने की आकांक्षा है, एक उमंग है, उत्साह है। युद्ध के समान उनकी भयंकर नगाड़ों रूपी गर्जना को सुनकर मिट्टी में जो दबे हुए बीज अंकुरित नहीं हैं, अंकुरित होने वाले हैं या अंकुरित हो रहे हैं, सुनकर उस गर्जना को बाहर आने की इच्छा से मस्ती में भरकर सिर उठाने लगते हैं। कहने का भाव यह है कि युद्ध के समान उनकी भयंकर नगाड़ों रूपी गर्जना को सुनकर मिट्टी में दबे हुए बीज अंकुरित होने की इच्छा से मस्ती में भरकर सिर उठाने लगते हैं। बादलों के क्रांतिपूर्ण उद्घोष में ही अंकुरों अर्थात निम्न वर्ग जन सामान्य का उद्धार संभव है। आइए सुनते हैं बादल राग कविता का प्रथम काव्यांश।
तिरती है समीर सागर पर, अस्थिर सुख पर दुख की छाया, जग के दग्ध हृदय पर निर्दय विप्लव की प्लावित माया। यह तेरी यह तेरी रणतरी भरी आकांक्षाओं से, घन भेरी गर्जन से सजग सुप्त अंकुर, उर में पृथ्वी के आशाओं से नवजीवन की ऊँचा कर सिर। ताक रहे हैं ऐ विप्लव के बादल, ताक रहे हैं ऐ विप्लव के बादल।
पहले शब्दार्थ देख लें। तिरती है, तिरती है मतलब तैरती है। समीर सागर, वायु रूपी समुद्र, अस्थिर चंचल, सजग सावधान, विप्लव क्रांति, भेरी गर्जना नगाड़ों की आवाज, भेरी माने नगाड़े, गर्जना माने आवाज, ध्वनि, अंकुर कोपल, प्लावित भरी हुई, डूबी हुई, ताक रहे हैं मतलब देख रहे हैं। तिरती है समीर सागर पर, अस्थिर सुख पर दुख की छाया। कवि ने बादल को विप्लव और क्रांति का प्रतीक मानकर उसका आह्वान किया है। तिरती है समीर सागर पर, अस्थिर सुख पर दुख की छाया। जिस प्रकार वायु सागर पर तैरती रहती है, इसी प्रकार मानव जीवन में अस्थिर सुखों पर दुख की छाया मंडराती रहती है।
ठीक उसी प्रकार जग के दग्ध हृदय पर तेरी कठोर क्रांति रूपी माया छाई हुई है। कहने का भाव यह है कि मानव जीवन में सुख जो है अस्थाई है। हवा के समान सुख चंचल और अस्थिर है। यद्यप सुख और दुख का आवागमन अनवरत चलता रहता है, संसार में जो आज सुखी है कल दुखी होगा, जो दुखी है वो सुखी होगा। तो कवि कहना ये चाहता है कि जिस प्रकार वायु सागर पर तैरती रहती है, उसी प्रकार मनुष्य के जीवन में सुख जो है वह अस्थिर है और उसके कारण दुख की छाया जो है वो मंडराती रहती है, फैलती रहती है, छाई रहती है। ठीक उसी प्रकार जग के दग्ध हृदय पर तेरी कठोर क्रांति रूपी माया छाई हुई है। अर्थात मानव जीवन में जो सुख है अवस्थाई अस्थाई है, हवा के समान सुख चंचल और अस्थिर है। और ये निर्दय विप्लव की प्लावित माया। आगे कवि कहता है, हे क्रांति के दूत बादल, यह तेरी रणतरी भरी आकांक्षाओं से जैसे युद्ध की नौका अनेक हथियारों और युद्ध सामग्री से भरी रहती है, उसी प्रकार तुझमें भी जन सामान्य की इच्छाएँ भरी हुई हैं। जिस प्रकार युद्ध की नौका जब चलती है तो उसमें हथियार भरे रहते हैं, युद्ध सामग्री भरी रहती है, उसी प्रकार हे बादल, हे क्रांति के दूत बादल, तुझमें भी जो जन सामान्य हैं, जो निम्न वर्ग के लोग हैं, जो शोषित लोग हैं, उनकी इच्छाएँ भरी हुई हैं। किसमें भरी हुई हैं? बादल का उठना, गरजना, आना, वर्षा करना, इन सब में जन सामान्य की जो इच्छा है, उनकी जो मनोकामना है, वह भरी हुई है। शोषित वर्ग के सामान्य लोग अपने मन में अनेक इच्छाएँ लेकर तुम्हारी क्रांति के आने की प्रतीक्षा कर रहे हैं। घन भेरी गर्जन से सजग सुप्त अंकुर, घन भेरी गर्जन से सजग सुप्त अंकुर, उर्मे पृथ्वी के आशाओं से नवजीवन की ऊंचा कर सिर ताक रहे हैं। हे विप्लव के बादल, हे विप्लव के बादल, जिस प्रकार युद्ध भूमि में युद्ध के नगाड़ों की ओजपूर्ण आवाज सुनकर सोए हुए सैनिक जागृत हो जाते हैं, युद्ध के लिए तत्पर हो जाते हैं, युद्ध भूमि में पहुँच जाते हैं, उसी प्रकार हे क्रांतिदूत बादल, तेरी अत्यधिक गर्जना को सुनकर जो पृथ्वी के वक्षस्थल पर सोए हुए अंकुर हैं, वो सजग हो जाते हैं, जग जाते हैं। वे नवजीवन की आशाएँ लेकर अपना सिर ऊँचा करके तेरी सहायता के लिए ताकते हैं, ताकने लगते हैं, देखने लगते हैं। उर्मे पृथ्वी के आशाओं से नवजीवन की ऊँचा कर सिर ताक रहे हैं। अपना सिर ऊँचा करके वो ताक रहे हैं, मतलब देख रहे हैं। हे विप्लव के बादल, भाव यह है कि जिस प्रकार पृथ्वी की सतह पर छिपे अंकुरों की आशा होती है कि बादलों से वर्षा होगी, वे उसके जल का पान कर खिल उठेंगे, बढ़कर हरे भरे होकर लहलहा उठेंगे। उसी प्रकार क्रांति के जो प्रतीक बादल हैं, उनसे शोषित वर्ग में नव जीवन की आशा का संचार होने लगता है। उन्हें विश्वास हो जाता है कि सदियों से वंचित पीड़ित जन सामान्य के लोग सुखपूर्वक जीवन यापन कर सकेंगे। इस काव्यांश में कवि ने बादलों को क्रांति दूत के रूप में आवाहित किया है। प्रगतिवादी चेतना के दर्शन होते हैं। भाषा ओज गुण संपन्न है। संस्कृत गर्भित तत्सम शब्दावली का प्रचुर मात्रा में प्रयोग किया गया है। शैली जो है वह प्रतीकात्मक है। बादल जो हैं क्रांति के और सुप्त अंकुर ये शोषित वर्ग के प्रतीक हैं। मुक्त छंद और मानवीकरण, श्लेष, रूपक अलंकार की छटा जो है वह दर्शनीय है। आइए सुनते हैं बादल राग कविता का दूसरा अंश।
फिर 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 बार बार गर्जन वर्षण है मूसलाधार, हृदय थाम लेता संसार, सुन सुन घोर वज्र हुंकार। अशनिपात से शापित उन्नत शत शत वीर, क्षत विक्षत हत अचल शरीर, गगन स्पर्शी स्पर्धा धीर, गगन स्पर्शी स्पर्धा धीर। हँसते हैं छोटे पौधे लघुभार, हँसते हैं छोटे पौधे लघुभार, शस्य अपार, हिल हिल खिल खिल हाथ हिलाते, तुझे बुलाते, विप्लव रव से छोटे ही हैं शोभा पाते।
शब्दार्थ देख लें। गर्जन, गर्जन मतलब गरजना, बादलों की आवाज।
मूसलाधार, ऐसी वर्षा जो मूसल के समान मोटी हो, उसे मूसलाधार वर्षा कहते हैं। अशन बिजली, सहित सुलाया हुआ, गिराया हुआ, पड़ा हुआ, हत मरना, गगन स्पर्शी आकाश को छूने वाला, धीर धैर्यवान, विप्लव रव, क्रांति के शब्द, गर्जन या आवाज़, वर्षण, वर्षा, बरसाना, वज्र हुंकार, वज्र रूपी घनघोर आवाज़, पात मतलब गिरना, क्षत विक्षत मतलब घायल, अचल यानी पर्वत, अडिग जो चले ना, स्पर्धा प्रतियोगिता, रव मतलब शब्द। इस काव्यांश में कवि ने क्रांति दूत के रूप में बादल का मानवीकरण किया है। क्रांति का प्रतीक बादल शोषक वर्ग का समूल नाश कर देना चाहता है। पूंजीपति बादल की गर्जना सुनकर भयभीत हो उठते हैं, लेकिन शोषित वर्ग खुशी से झूम उठता है। बार बार गर्जन वर्षण है मूसलाधार, बार बार गर्जन है वर्षण है मूसलाधार, हृदय थाम लेता संसार, सुन सुन घोर वज्र हुंकार। हे क्रांति दूत बादल, तुम बार बार तेज गर्जना करके घनघोर वर्षा करते हो और सारी धरती पर पानी पानी फैला देते हो, धरती में पानी फैल जाता है, चारों तरफ़ धरती लबालब पानी से भर जाती है। तुम्हारी वज्र रूपी कठोर गर्जना को सुनकर समूचा संसार अपना हृदय थाम लेता है और भयभीत हो उठता है। तो तुम्हारे द्वारा जो बिजली गिराई जाती है या तुम्हारी बिजली के गिरने से उन्नत के शिखर पर चढ़े हुए सैकड़ों हज़ारों वीर पृथ्वी पर गिर जाते हैं, धराशायी हो जाते हैं। पर्वत के समान विशालकाय व अडिग धैर्यवान लोग भी, जिनमें आकाश को छूने की निरंतर होड़ लगी रहती है, तुम्हारी गर्जना को सुनकर या तो घायल हो जाते हैं या फिर मर जाते हैं। असनिपात से सहित उन्नत शत शत वीर, क्षत विक्षत हत अचल शरीर, गगन स्पर्शी स्पर्धा धीर। जो गगन से बातें करने वाले, आसमान को छूने की निरंतर होड़ रखने वाले लोग हैं, तुम्हारी गर्जना सुनकर या तो क्षत विक्षत हो जाते हैं, घायल हो जाते हैं, या हत हो जाते हैं, मर जाते हैं, समाप्त हो जाते हैं। कहने का भाव यह है कि हे क्रांति दूत बादल, तुम्हारी क्रांति जो है वह पूर्ण वज्र रूपी गर्जना को सुनकर शोषक वर्ग के लोग, जो बड़े लोग हैं, पूंजीपति हैं, विशालकाय हैं, आकाश को छूने की तमन्ना रखते हैं, वे तो नष्ट प्राय हो जाते हैं। लेकिन हंसते हैं छोटे पौधे लघुभार, हंसते हैं छोटे पौधे लघुभार, सस्य पार हिल हिल खिल खिल हाथ हिलाते, तुझे बुलाते, विप्लव रव के छोटे ही हैं शोभा पाते। विप्लव रव से छोटे ही हैं शोभा पाते। लेकिन शोषित समाज के लोग जो हैं, तुम्हारी घनघोर गर्जना को सुनकर हंसते रहते हैं, डरते नहीं हैं, भयभीत नहीं होते, आनंद मग्न हो उठते हैं। जब तुम भयंकर गर्जना करके बरसते हो तो बड़े बड़े वृक्ष धरती पर आ जाते हैं, ढहरा जाते हैं, भरभरा जाते हैं, लेकिन छोटे से भार को धारण किए हुए वे छोटे छोटे पौधे खिल उठते हैं, हाथ हिला तुझे बुलाते हैं अपनी ओर, और निम्न वर्ग के लोग जो हैं इस क्रांति से आनंदित हो उठते हैं। इस छंद में प्रतीकात्मक शैली का भावपूर्ण प्रयोग किया गया है। हृदय थाम लेना मुहावरे का बहुत ही सार्थक प्रयोग है। लक्षणा शब्द शक्ति, ओज गुण और वीर रस। अब आइए सुनते हैं बादल राग कविता का तीसरा अंश।
अट्टालिका नहीं है रे, अट्टालिका नहीं है रे आतंक भवन, सदा पंख पर ही होता जल विप्लव प्लावन। क्षुद्र प्रफुल्ल जलज से सदा छलकता नीर, रोग शोक में भी हंसता है शैशव का सुकुमार शरीर, शैशव का सुकुमार शरीर।
प्रकृति में हुई बादलों की विनाश लीला के माध्यम से कवि निराला समाज के शोषक वर्ग के विनाश की ओर संकेत करते हुए कहते हैं कि जब समाज में शोषक वर्ग का आतंक बढ़ जाता है तो उसके विरुद्ध होने वाली क्रांति में पूंजीपति लोग प्रभावित होते हैं और पीड़ित वर्ग के दीनहीन लोगों को उनका अधिकार स्वतः प्राप्त हो जाता है।
अट्टालिका नहीं है रे, अट्टालिका नहीं है रे आतंक भवन। अट्टालिका शब्दार्थ देख लें, अट्टालिका विशाल भवन, आतंक भवन भय का महल या भय का भवन, भय का घर। विप्लव क्रांति, क्षुद्र तुच्छ छोटा निम्न वर्ग, जलज यानी कमल, ज ल ज जल में जन्म लेने वाला कमल, शैशव बचपन, पंक कीचड़, और कमल को पंकज भी कहा जाता है, माने पंक में जन्म लेने के कारण पंकज, पंक माने कीचड़, ज माने जन्म लेना, पर यहाँ पंक का अर्थ कीचड़ से है। प्लावन बाढ़, प्रफुल्ल खिला हुआ, नीर अर्थात पानी जल, सुकुमार अत्यंत कोमल। अब यहाँ अट्टालिका नहीं है रे आतंक भवन, सदा पंक पर ही होता जल विप्लव प्लावन। पूंजीपतियों ने निम्न वर्ग के लोगों का शोषण करके, जो पूंजीपति हैं उन्होंने जो अट्टालिकाएं निर्मित कराई हैं, बड़े-बड़े भवन जो निर्मित हुए हैं, ये अट्टालिका नहीं है रे, कवि कहता है ये आतंक भवन है। ये जो है ऊंचे ऊंचे भवन का जो निर्माण हुआ है, वास्तव में ये महल आतंक भवन है, आतंक से निर्मित हुए हैं। ये गरीबों को डराने व व धमकाने वाले लोगों के भवन हैं। ये गरीबों को डराने व धमकाने वालों के भवन हैं। विनाशकारी बादलों के जल से धरती डूब जाती है और कीचड़ पर ही ये जल भरा रहता है, परंतु इसी तुच्छ कीचड़ में कमल खिलता है। जब विनाशकारी बादल घनघोर वर्षा करने लगते हैं तो पूरी धरती की धरती में जल प्लावन हो जाता है, डूब जाती है धरती जल से। कीचड़ पर ही ये जल भरा रहता है, परंतु इसी तुच्छ कीचड़ में कमल खिलता है। कमल के पत्तों पर आने वाली ओस की जो बूंदें हैं, ये गरीबों शोषितों के आंसुओं की तरह हैं।
आपने देखा होगा कमल के पत्तों पर जो बूंदें पड़ी रहती हैं, वह कमल के पत्तों पर लिपटती नहीं है, वो ढुलक जाती हैं, गिर जाती हैं। तो कवि जो है कल्पना करता है कि कमल के पत्तों पर आने वाली ओस की बूंदें गरीबों, शोषितों के आंसुओं की तरह हैं। अर्थात ऐसे ही धूल मिट्टी के परिवेश में निम्न शोषित वर्ग भी रहता है और जो छलकते आंसुओं के बाद भी जो शोषितों के नन्हे मुन्ने बच्चे हैं, जो शोक और बीमारियों की पीड़ा में भी हँसते रहते हैं। बड़ी बड़ी बीमारियाँ, कठिनाइयाँ, यहाँ तक कि भूखे मरने की भी नौबत आती है, फिर भी वे बच्चे जो हैं हमेशा इन दुख में, पीड़ा में, दर्द में भी हँसते रहते हैं। रोग शोक में भी हंसता है शैशव का सुकुमार शरीर। ये जो कोमल सुकुमार शरीर वाले, माने शैशव का सुकुमार शरीर मतलब जो छोटे छोटे बच्चे हैं सुकुमार, ये रोग में भी और शोक में भी, मृत्यु के समान संकट आने पर भी ये हँसते रहते हैं। इस कविता में प्रतीकात्मक भाषा का प्रयोग किया गया है। तत्सम शब्दावली संस्कृत गर्भित भाषा है। आइए सुनते हैं बादल राग कविता का अंतिम अंश।
रुद्रकोश है क्षुब्ध तोष, रुद्रकोश है शुद्ध तोष, अंगना अंग से लिपटे भी आतंक अंक पर कांप रहे हैं। धनी वज्र गर्जन से बादल त्रय नयन मुख ढांप रहे हैं। जीर्ण बाहु है शीर्ण शरीर, जीर्ण बाहु है शीर्ण शरीर, तुझे बुलाता कृषक अधीर। हे विप्लव के वीर, ए विप्लव के वीर। चूस लिया है उसका सार, हाड़ मात्र ही है आधार। ऐ जीवन के पारावार, ऐ जीवन के पारावार।
कवि ने विनाशकारी क्रांति के बादलों की गर्जना का शोषक और शोषित वर्ग पर पड़ने वाले प्रभाव को बताया है। शब्दार्थ देख लें। रुद्ध रुका हुआ, क्षुब्ध बेचैन, अंगना सुंदर अंगों वाली स्त्री, अंक गोद, जीर्ण जर्जर शिथिल, अधीर मतलब व्याकुल, कोश खजाना, तोष संतोष, आतंक भय डर, त्रस्त डरे हुए सहमे हुए, शीर्ण अशक्त, निर्बल कमजोर, पारावार सागर और जीवन प्रदान करने वाले बादल। कवि यहाँ पर क्रांति के प्रतीक बादल को संबोधित करते हुए कहते हैं कि हे क्रांति के दूत बादल, रुद्ध कोश है क्षुब्ध तोष, अंगना अंग से लिपटे भी आतंक अंक पर कांप रहे हैं। पूंजीपतियों ने अपने खजाने भर लिए हैं, रुद्ध कोश और अपने खजाने को अवरुद्ध कर दिया है, रोक दिया है। पूंजीपतियों ने अपने खजाने भर लिए हैं, धन को अपने खजाने में रोक रखा है। और क्षुब्ध तोष अर्थात उन्हें उन्हें संतोष नहीं है, पूंजीपतियों को संतोष भी नहीं है। वे क्रोधित होकर आतंक करते हैं, वे क्रुद्ध होकर के आतंक मचाते हैं। बादलों की वज्र प्रहार जैसी गर्जना से, बादलों की वज्र प्रहार जैसी गर्जना से पूंजीपत जो शोषक वर्ग है वो घबरा कर अपने आतंकी भवनों में अपने अंगना अंग से लिपटे, अपनी अर्धांगिनियों के अंगों से लिपट जाते हैं और त्रस्त नयन मुख ढांप रहे हैं, गोद में अपने मुख और आंखों को छिपा रखा है। वे बादलों की गर्जना से इतने भयभीत हो गए हैं, इतने त्रस्त हो गए हैं कि अपने नयन मुख ढांप रहे हैं, गोद में अपने मुख और आंखों को छिपा लेते हैं। लेकिन दूसरी ओर वज्र प्रहार जैसे बादलों की गर्जना से कमजोर भुजाओं और जर्जर कमजोर शरीर वाले किसान व्याकुल होकर क्रांति के बादलों का आह्वान करते हैं। पूंजीपत लोग डर से अपनी पत्नी की गोद में मुंह छिपाए, आंखें छिपाए लेट जाते हैं, चुपचाप डर से भयभीत होकर। लेकिन दूसरी ओर जो कमज़ोर भुजा वाले और जर्जर कमज़ोर शरीर वाले किसान व्याकुल होकर क्रांति के बादलों का आह्वान करते हैं। हे क्रांति दूत के बादल, हे क्रांति दूत, हे जल के सागर, हे जीवन के पारावार, इन पूंजीपतियों ने चूस लिया है उसका सार, हाड़ मात्र ही है आधार। हमें शोषक वर्ग ने चूस लिया है, हमारा बहुत शोषण किया है, जिससे हमारा शरीर जर्जर हो गया है, कमज़ोर हो गया है। अब शरीर में केवल हड्डियों का ढांचा है, हाड़ मात्र ही है आधार। अब केवल कंकाल ही शेष बचा है। हमारे शरीर को शोषक वर्ग ने इस तरह से चूसा है, हमारा शोषण किया है कि अब हमारा शरीर कमज़ोर हो गया है, जर्जर हो गया है। अब शरीर में केवल हड्डियों का ढांचा शेष है, कंकाल ही शेष है। इस कविता में मानवीकरण अलंकार है, चित्रात्मक शैली दर्शनीय है और मुक्त छंद का प्रयोग किया गया है। अगर हम पूरी कविता का आकलन करते हैं, जब हम देखते हैं तो इसका प्रतिपाद्य निकलता है कि बादल राग जो है क्रांति की आवाज़ का प्रतीक है। यह कविता जन क्रांति की प्रेरणा देती है। कवि के अनुसार बादल अर्थात क्रांति घटित होने से छोटे पौधे, यानी जो सामान्य जन है, जो कमज़ोर वर्ग है, उसे विकसित होने का अवसर मिलता है, उसे आगे बढ़ने का अवसर मिलता है।